दोस्तों, हमारे चैनल Compliancewala में आपका स्वागत है। हमने अपने पिछली वीडियो में आपसे gst के ई वे बिल साइट की अनब्लॉकिंग के बारे में बताया था। आज के इस वीडियो में अब यह साइट कैसे अनब्लॉक होगा और आप अपना ई वे बिल कैसे बना पाएंगे, इसकी चर्चा हम करते हैं। gst के पोर्टल पर इसके लिए एक प्रेस रिलीज जारी की गई थी, जिसमें ई डब्ल्यू बी फाइव और ई डब्ल्यू बी सिक्स के बारे में बताया गया है। दोस्तों, आप इसके बारे में आप मेरे पिछले वीडियो में देख सकते हैं और भी कई सारे टॉपिक पर हमने वीडियो बना रखे हैं, आप उसे देख सकते हैं और अपनी जानकारी बढ़ा सकते हैं। तो चलिए आज मैं शुरू करता हूं कि ई डब्ल्यू बी फाइव को कैसे फिल करना है और सबमिट करना है। आपको gst की साइट पर लॉगिन करना है, सर्विसेज में आना है, यहाँ पर यूजर सर्विसेज है, यूजर सर्विसेज पर क्लिक कीजिए और माई एप्लीकेशन पर क्लिक कीजिए। एप्लीकेशन टाइप में application for unblocking of e way bill select कीजिए और न्यू एप्लीकेशन पर फिर से क्लिक कीजिए। दोस्तों, इस तरह का एप्लीकेशन फॉर्म आपके सामने में खुल के आ रहा है, जिसमें कुछ डेटा ऑटोफिल में आ रहा है और कुछ डिटेल्स आपको भरने हैं। इस फॉर्म में आपका GST number, trade name, legal name, address, किस कारण से आपका जीएसटीएन ब्लॉक है, रिटर्न टाइप कौन सा पेंडिंग है, पीरियड कौन से कब तक का रिटर्न पेंडिंग है, ये सारे डिटेल आपके ऑटोफिल में आ रहे हैं। अब यहाँ के ड्रॉप डाउन लिस्ट में आपको रीजन सेलेक्ट करना है और इसी रीजन को आपको सेलेक्ट करना है। अगर आपको अदर रीजन्स डालना है तो बगल में एक बॉक्स है, वहाँ पे आप अपना जो ड्रॉप डाउन लिस्ट के अलावा अगर कोई कारण है तो आप वहाँ पे डाल सकते हैं दोस्तों। और आपको अगर सपोर्ट में कुछ अटैचमेंट डालना है तो अटैचमेंट भी है, आप यहाँ पे अटैचमेंट डाल सकते हैं। अब रिटर्न के लेट होने का कारण और उससे संबंधित अटैचमेंट इत्यादि डालने के बाद हम प्रोसीड पर क्लिक करते हैं और यहाँ पे एप्लीकेंट ऑथोराइज सिग्नेटरी का नाम सेलेक्ट करते हैं और प्लेस डालने के बाद क्लिक करते हैं। दोस्तों, इस तरह का एक वार्निंग मैसेज आता है कि do you want to proceed. अगर आपको करना प्रोसीड, अगर आपको प्रोसीड करना है तो आप प्रोसीड बटन पर क्लिक करें और इसके आगे ओटीपी का एक ऑप्शन आएगा या डिजिटल सिग्नेचर का एक ऑप्शन आएगा। जैसे भी आप साइन करते हो आप उसे सेलेक्ट करें, इसे फाइनली सबमिट करें। अगर डिपार्टमेंट आपके द्वारा दिए गए उत्तर से संतुष्ट हो जाता है तो फिर आपको ई डब्ल्यू बी सिक्स में आपका ई वे बिल पोर्टल को अनब्लॉक करने का ऑर्डर पास कर देगा। दोस्तों, इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियो को देखने के लिए आप हमारे चैनल पर बने रहिए। हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिए। धन्यवाद।